Welcome back friends, मैं हूं प्रमोद और आप देख रहे हैं electrical classes यूट्यूब चैनल। तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं decimal to conversion any form में। डेसिमल टू एनी फॉर्म का मेरा मतलब है डेसिमल टू बाइनरी फॉर्म में कन्वर्ट करना सिखाऊंगा, डेसिमल से ऑक्टल फॉर्म में कन्वर्ट करना सिखाऊंगा और डेसिमल से आप हेक्साडेसिमल सीखेंगे। तो मैं आपको यहाँ पे सिंपली लिख के थोड़ा आइडिया देता हूँ। जैसे ये आपकी कोई डेसिमल फॉर्म है, सिंपली डेसिमल फॉर्म से आप इसको बाइनरी फॉर्म में कन्वर्ट करना सीखेंगे, डेसिमल से आप इसको ऑक्टल फॉर्म में कन्वर्ट करना सीखेंगे और डेसिमल से आप इसको हेक्साडेसिमल फॉर्म में कन्वर्ट करना भी सीखेंगे। तो वन बाय वन एक एक एग्जाम्पल लेके हम करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पे डेसिमल टू बाइनरी फॉर्म की। अगर मैं बात करूं डेसिमल टू बाइनरी फॉर्म की तो इसमें क्या होगा, सबसे पहले मैं कोई एक एग्जाम्पल ले लेता हूँ, छोटे से एग्जाम्पल से आपको समझा देता हूँ। लाइक मैंने 12 ले लिया, ठीक है। 12 आपका क्या है, ये डेसिमल फॉर्म में है तो मैं इसको सिंपली रिप्रेजेंट कर देता हूँ पावर 10 से, ठीक है। इसको आप बाइनरी में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो इसका आंसर क्या आएगा। इसका प्रोसेस बहुत ही सिंपल है। जिसको आपने डिजिट है उसको बाइनरी फॉर्म में कन्वर्ट करना है उसको यहाँ पे रख लेना है, सिंपली इसको डिवाइड देना है। अब डिवाइड किससे करेंगे आप, डिवाइड आप उसी नंबर से करेंगे जिसमें आपको कन्वर्ट करना है। एग्जाम्पल के तौर पे जैसे आप यहाँ पे इसको बाइनरी में कन्वर्ट कर रहे हो तो आप इसको डिवाइड करेंगे 2 से। 2 से आप इसको डिवाइड करेंगे तो ये चला जाएगा यहाँ पे 6 पे और यहाँ पे पावर इसकी कितनी बचेगी, 0 बचेगा रिमाइंडर, because 6 2 जा 12 होता है तो रिमाइंडर आप जो होगा वो सिंपली यहाँ पे तीर करके सामने लिखेंगे तो यहाँ पे 0 बचेगा। अगेन ये 2 से डिवाइड हो जाएगा, कितने पे जाएगा, 3 पे जाएगा और रिमाइंडर यहाँ पे क्या बचेगा, 0 बचेगा। अगर मैं फिर से इसे 2 से डिवाइड करूं तो ये देखिए 1 पे जाएगा, 2 1 जा 1 और यहाँ पे रिमाइंडर कितना बचा, 1 बचेगा। अब इस केस में इतना कंप्लीट होने के बाद में अब आगे हम इसको डिवाइड नहीं कर सकते, तो उस केस में हमें क्या करना है, सिंपली यहाँ से लगना है इसको काउंट करते हुए और यहाँ पे जाते हुए इसको पूरा काउंट करना है। समझिए यहाँ से स्टार्ट होते इधर को। तो अभी मैं इसको लिखना बताऊंगा। सबसे पहले आपके पास क्या था, 1 again 1 then 0 then 0। तो मीन्स टू से ये क्या आ गई, आपकी बाइनरी फॉर्म आ गई। तो आपने 12 को सिंपली कन्वर्ट कर लिया है बाइनरी फॉर्म में, ठीक है। तो इस तरह से आपने decimal to binary form conversion सीख लिया है। अगर वही मैं बात करूं आपकी फ्रैक्शनल्स नंबर होते हैं जो आपके पॉइंट के बाद आ जाते हैं, उनको भी सोल्व करने की बात आ जाती है तो वो कैसे सोल्व कर पाएंगे। मोस्टली यूट्यूब पे वीडियोस है, आपको उसके बारे में नहीं बताया जाता। लाइक मैं जैसे आपको कोई ऑप्शन के थ्रू बताता हूँ, ये एक मैंने एग्जाम्पल ले लिया है, ठीक है। आपको ये डेसिमल फॉर्म में दिया है, इसको आपने बाइनरी में कन्वर्ट करना है तो आप इसको सिंपली कैसे कन्वर्ट कर पाएंगे, ठीक है। ये पॉइंट्स में वैल्यू दी होती है तो काफी टफ हो जाता है। तो इस केस में आपको क्या करना है, जो आपके पॉइंट के बाद की वैल्यू है सिंपली उसको यहाँ पे राइट कर लेना है। उसके बाद आप इसको किस में कन्वर्ट करना चाहते हैं, आपको इसे बाइनरी में कन्वर्ट करना है। तो मीन्स टू से यहाँ पे आपकी पावर क्या है, 2। तो आपको यहाँ पे सिंपली आपकी बार 2 से मल्टीप्लाई करना है। याद रखिएगा अगर पॉइंट आ जाए तो पॉइंट से राइट साइड वाली इक्वेशन होती है उसको आपने मल्टीप्लाई करना है। तो 0.75 को जब मैं 2 से मल्टीप्लाई करूंगा तो ये 1.50 आ जाता है, जैसा कि हमें पता है।
तो अब देखिए हमारे पास 1 तो एक कंप्लीट नंबर आ गया, बट 0.50 जिस तरह हमारे पास पहले 0.75 बचा हुआ था उसी तरह अब हमारे पास 0.50 भी तो बच गया। तो अभी आपको क्या करना है, सिंपली जो 0.50 आया है उसको यहाँ पे ले लेना है और उसकी मल्टीप्लाई अगेन 2 के साथ कर देनी है। और इसी तरह आप इसकी मल्टीप्लाई करते जाओगे जब तक आपके पास एक कंप्लीट नंबर नहीं आ जाएगा। लाइक अभी देखिए 0.50 को मैं 2 से मल्टीप्लाई करूंगा तो 1.00 आ गया। लाइक ये अपना कंप्लीट नंबर है, हमारे पास यहाँ पे कोई भी डिजिट नहीं बचा है। तो अभी हमें क्या करना है, इसको ऊपर से लग जाना है और आपकी बार नीचे की तरफ चलते हुए आना है। याद रखिएगा ऊपर से नीचे की तरफ, जब आप फ्रैक्शनल नंबर सोल्व कर रहे हैं तो ऊपर से नीचे की तरफ आना है। वो सिंपली जैसे ये वाला सोल्व करवाया था तो आपको नीचे से ऊपर की तरफ जाना है। तो यहाँ पे देखिए जब हमने 0.75 जो डेसिमल फॉर्म में था इसको कन्वर्ट किया तो अपने पास क्या आ गया, 0.11 बाइनरी फॉर्म में आ गया। ठीक है, ये मैंने आपको फ्रैक्शंस की फॉर्म में सोल्व करना सिखा दिया। तो अभी मैं बात करता हूँ यहाँ पे नेक्स्ट की। तो जो मैं अब बात करूंगा वो आपको मैं बताऊंगा मैं डेसिमल टू ऑक्टल फॉर्म में, डेसिमल टू ऑक्टल फॉर्म में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं। इसका एक सिंपल सा एग्जांपल लेते हैं। लाइक मैं 251 ले लेता हूँ सिंपली। आपको एक बार मेथड समझ में आ गया तो आप उसको ईजिली सोल्व कर सकते हैं। अभी देखिए मैंने आपको बताया डेसिमल फॉर्म है, ऑक्टल फॉर्म क्या होती है, 8 वाली होती है। तो मैंने आपको कहा था जब आपको किसी को भी डेसिमल फॉर्म, कोई भी डेसिमल फॉर्म है उसको आपको किसी भी फॉर्म में कन्वर्ट करना हो आप सिंपली उससे डिवाइड कर दीजिए। हमें ऑक्टल फॉर्म में कन्वर्ट करना है तो हम इसको ऑक्टल से डिवाइड करना स्टार्ट कर देंगे। सबसे पहले हम इसको डिवाइड करेंगे तो यहाँ पे क्या आ जाएगा 31, और रिमाइंडर अपना कितना बच गया 3। रिमाइंडर 3 बचने के बाद में अगेन मैं इसको 31 को अब डिवाइड करूंगा तो यहाँ पे कितना आ गया 3, और रिमाइंडर कितना बच जाएगा, यहाँ पे रिमाइंडर आ गया 7। तो देखिए हमारे पास अब then ये अगेन 8 से डिवाइड हो रहा है, नहीं हो रहा। तो अभी हम इसको क्या करेंगे, सिंपली उसी फॉर्म में लिख लेंगे जैसे मैंने आपको बताया था। तो अभी देखिए क्या आ गया 3 7 3। तो ये वाली जो फॉर्म आ गई है ये आपकी क्या आ गई है ऑक्टल फॉर्म में। किससे कन्वर्ट किया आपने, 251 जो कि आपकी डेसिमल फॉर्म थी। तो डेसिमल से आपने ऑक्टल फॉर्म में इसको सिंपली कन्वर्ट कर लिया है। ठीक है, तो मैंने आपको decimal to binary बता दिया, डेसिमल टू ऑक्टल बता दिया। तो अभी हमारा बचता है डेसिमल टू हेक्साडेसिमल। तो हेक्साडेसिमल में मैं आपको कन्वर्ट करना सिखाता हूँ। ये इसमें भी सिंपली आप कोई भी एग्जांपल ले सकते हैं। मैं चलो 351 ले लेता हूँ। सिंपली 351 है, जैसे आपके पास ये डेसिमल फॉर्म में है तो मैं इसको हेक्साडेसिमल में कन्वर्ट करना चाहता हूँ। तो मैंने आपको बताया था हेक्साडेसिमल 16 होता है, तो आप इसको सिंपली 16 से डिवाइड कर देंगे। 16 से डिवाइड करेंगे तो यहाँ पे आपका आ गया, ये कितने पे चला जाएगा, 21 हो गया, इसका रिमाइंडर बच गया आपका 15। 15 को आप यहाँ पे लिखेंगे। आपको पता है आप यहाँ पे 15 नहीं लिख सकते, because मैंने आपको बताया था अगर आपकी वैल्यू 10 भी आ जाती है तो आप 10 को ए से रिप्रेजेंट करोगे। इसी तरह आपकी वैल्यू बढ़ती जाती है तो ए टू आपकी एफ तक ये वैल्यू भी बढ़ती जाएगी, ठीक है। तो सिंपली हम यहाँ पे 15 को जो रिप्रेजेंट करते हैं वो करेंगे एफ से रिप्रेजेंट कर रहा हूं मैं, ठीक है। उसके बाद अगेन मैं इसको 16 से डिवाइड करूंगा। अगर किसी को डिवाइड में प्रॉब्लम है प्लीज डिवाइड है वो खुद करके देख ले, काफी ईजी है। उसके बाद मैं 16 को फिर से करूंगा तो ये 1 पे ही जा रहा है, ठीक है। और हमारे पास यहाँ रिमाइंडर कितना बच गया, 5 टाइम्स फिर से रिमाइंडर बच जाएगा। तो अभी मैं फिर से इसको इस तरह करके आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। तो हमारे पास क्या आ गया, 15F। तो ये किस में कन्वर्ट हो गया है, ये हेक्साडेसिमल में कन्वर्ट हो गया है। किससे हमने हेक्साडेसिमल में कन्वर्ट किया है, 351, जो कि हमारा था डेसिमल फॉर्म में। तो इसी तरह आपने सीख लिया डेसिमल टू बाइनरी कैसे कन्वर्ट करते हैं और डेसिमल टू ऑक्टल कैसे कन्वर्ट करते हैं, डेसिमल टू हेक्साडेसिमल किस तरह कन्वर्ट करते हैं। और इससे पहले की वीडियोस में आपने binary form to decimal form, hexadecimal to binary form और ऑक्टल टू डेसिमल फॉर्म वगैरह वो सारी फॉर्म में अब से पहले डिस्कस कर ली है। बाकी जो आपके कॉन्सेप्ट बच गए वो आपको आगे की नेक्स्ट वीडियोस में मिलते रहेंगे। वीडियो अच्छी लगी हो तो जरूर से लाइक कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन देखने के लिए हर एक वीडियो का डिस्क्रिप्शन प्लीज से चेक कीजिएगा। जो नई डिटेल्स होती है, जो मैं बाई चांस कोई भी नया टॉपिक आता है या कुछ और होता है मैं आपको वीडियो में नहीं बता पाता या वीडियो शूट होने के बाद में कुछ चीज़ें रह जाती है तो वो डिस्क्रिप्शन में डाल दी जाती है, टाइम के साथ साथ अपडेट कर दी जाती है। तो हर वीडियो का डिस्क्रिप्शन चेक कीजिएगा। वीडियो अच्छी लग रही है तो चैनल अपने दोस्तों में सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you very much.